दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम sopal singh rathore और मेरे यूट्यूब चैनल पे आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्तों आज का विषय है लीज डीड 90 इयर्स की क्यों होती है और इसको क्या freehold भी कराया जा सकता है और ये कब से लागू हुई थी, इन सब चीज़ों के बारे में आज डिस्कस करने वाला हूँ। दोस्तों लीज डीड जो है 99 ईयर की इसलिए की थी क्योंकि लोग अपने प्लॉट्स को, अपने ज़मीन को, जो रेजिडेंशियल और कॉमर्शियल यानी कि व्यावसायिक जो प्लॉट्स था, मकान था, उनको बार-बार बेचते थे। इसके लिए इस पे 99 ईयर की लीज डीड की थी। और ये जो हुआ था नगरीय भूमि निष्पादन नियम 1974 के तहत, उसकी धारा 3 के तहत हुआ था, तो उसमें चेंजेज हुआ था, लेकिन इसके बाद में भी लोगों ने बार-बार सेल करना, बेचना शुरू कर दिया था। हर जगह विकास प्राधिकरण या नगर नियोजक ये जो लीज डीड करता है वो अमाउंट लेके, कुछ पेमेंट लेके, कुछ फीस लेके करता है। अभी जो चल रहा है राजस्थान की यदि अपन बात करें तो 8 वर्ष की लीज जमा होती है और 8 वर्ष में आपको 99 ईयर का लीज मिल जाता है। सितंबर 2020 के अंदर, अ, अजमेर विकास प्राधिकरण ने freehold का ऑप्शन दिया था। उसके अंदर जो 8 वर्षीय लीज अपन जो जमा कराते थे उसका सवा गुना, यानी कि आप 10 साल की लीज डीड जमा करा दो, यदि व्य-, आपकी आवासीय प्रॉपर्टी है, आवासीय भूखंड है या आवासीय मकान है, तो उसके अंदर आपको 10 साल की यदि आप लीज डीड एक साथ जमा करा देते हैं तो आपकी प्रॉपर्टी freehold हो जाती है। उस पर किसी का कोई अधिकार नहीं रहता है, न कोई गवर्नमेंट का रहता है, न उस विकास प्राधिकरण का रहता है। इसी तरह यदि आपके पास व्यावसायिक प्रॉपर्टी है या व्यावसायिक प्लॉट है तो उसके अंदर आपको 1.5 गुना, यानी कि आप जो 8 वर्षीय लीज जमा कराते हैं उसकी जगह आप 12 वर्ष की यानी कि 12 साल की लीज डीड जमा करा देते हैं तो आपकी प्रॉपर्टी freehold हो जाती है। सितंबर 2020 के बाद में विका-, अ, अजमेर विकास प्राधिकरण ने यानी कि एडीए ने freehold का ऑप्शन कर दिया था। जयपुर विकास प्राधिकरण ने भी कुछ किया है। बाकी इसके अलावा जो भी राजस्थान की यदि अपन बात करें तो सब जगह ये 2020 के बाद में नियम लागू हुआ है। आप इसको फ्री होल्ड करा सकते हैं। फ्री होल्ड के अंदर कई फ़ायदे होते हैं, जैसे बैंक वगैरह लोन देते हैं तो उसमें फ्री होल्ड के अंदर आपके चांसेस ज़्यादा रहते हैं या उसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट भी काफ़ी कम मिल जाती है। तो ये 99 ईयर की लीज डीड का ये प्रोसेस था। इसके अंदर काफ़ी लोगों को फ़ायदा हो रहा है। अब फ्री होल्ड का राजस्थान में अभी शुरू हुआ, कुछ स्टेट में पहले से शुरू हो गया था। तो अपने को यदि freehold प्रॉपर्टी करवानी है तो उसके अंदर अपन ये लीज डीड बढ़ा के दे सकते हैं। दोस्तों, ये लीज डीड का जो ऑप्शन था वो बार बार प्रॉपर्टी नहीं बेचने की वजह से हुआ था, लेकिन उसके बाद में भी लोग सेल कर रहे थे। विकास प्राधिकरण की यदि अपन बात करें तो ये नब्बे के आसपास शुरू हुए थे। उससे पहले नगरीय या यूआईटी करके हुआ करता था, तो उसके अंदर लोग अप्रूव करा के उस प्राधिकरण से या नगर नियोजन करके एक संस्था थी उनसे करवाते थे। तो अब आप फ्री होल्ड के अंदर प्रॉपर्टी करवा सकते हैं। उसमें बहुत सारे बेनिफिट्स है ही है जो मैंने कुछ बताए हैं, कुछ और आप देख सकते हैं। इसके लिए आपको उस विकास प्राधिकरण की वेबसाइट पे कुछ चीज़ें आपको डिटेल में मिल जाएगी। इसके अलावा आप नज़दीक के विकास प्राधिकरण में जाके संपर्क करें। दोस्तों, आपने मेरा ये वीडियो देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप अपने यार दोस्तों को शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, आप घर पर रहें, स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें और आप मस्त रहें।